हलो एंड वेलकम तो आर यूट्यूब चैनल स्माई सेवाटेक द्यूर फ्रेंड्स स्माई सेवाटेक लेके आता है आपके लिए हरले टेस्ट आपडेट तो आज का जो हमारा अपडेट है वो है जिके बोर्ड आफ प्रोफेशनल इंट्रेंट्स इग्जामिनेशन की तरफ से नोटिफिकेशन निकालेगे हैं जिके बोपी की तरफ से तो हम उन नोटिफिकेशन के बारे में इस वीडियो में डिसकेशन करेंगे तो चलिए सबसे पहले फर्स्ट नोटिफिकेशन ओपन कर लेते हैं यह जो जी आपकी स्क्रीन पे है फर्स्ट नोटिफिकेशन यह निकाला गया है जैके बोप की तरफ से तो इसमें यह कहा गया है कि जो बियाड कोस्ट 2021 गोर्मिंट कालेज आफ एजुकेशन कैनाल रोड ज तो यह जो डेट है यह एक्स्टेंट की गए है जी 26 आफ जुलाई 2021 मिडनाइट तक यनिके रात को अधी रात को यह जो है लिंक 26 जुलाई 2021 को लिंक डी अक्टिवेट कर दिया जाएगा लिंक बंद कर दिया जाएगा तो जिन भी स्टुडेंट्स ने अभी यह एप्लिके फिल कर सकते हैं तो वाइस यह था जी बीड के रिलेटिड अब हम दूसरा जो नोटिफिकेशन है उसके बारे में देखते हैं तो यह जो दूसरा नोटिफिकेशन है जो जो जेके बोपी की तरफ से निकाला गया है तो यह है जी एडमीशन के लिए डमीशन नोटिफिकेश for common entrance test 2021 for BSC nursing, BSC paramedical और BSC technology courses. तो यह जो है notification जो के बोप की तरव से BSC nursing, BSC paramedical BSC technology courses के लिए जो common entrance test होना है 2021 की admission के लिए उनके लिए यह notification निकाला गया है तो जो भी students अपनी admission करवाना चाहते हैं BSC nursing, BSC paramedical और BSC technology courses के लिए तो वो जो है आप अपना application form फिल कर सकते हैं तो guys चलिए देखते हैं कुछ इसकी और important information तो जो online application form है form जी 19th of July 2021 से लगना start हो जाएंगे और इनकी जो last date रने माली है वो है 7th of August 2021 midnight तक आप जो है इन courses के लिए online application form फिल कर सकते हैं तो कौन-कौन से courses हैं already मैं आपको बता चुका हूँ फिर से मैं आपको बता देता हूँ BSC nursing, BSC paramedical और BSC technology courses की admission के लिए ये notification निकाला गया है तो जो है अगर इसकी admission fee की बात की जाए तो fee जो है वो rupees 1,000 रने वाली है तो fee जो है आपको online पे करनी होगी through credit card, debit card or net banking के तो जो है आप अपनी fee पे कर सकते हैं और उसके बात जो है अगर आपको ज़्यादा information चाहिए इनके courses के related तो आप जो है जेके बोपी की official website से e-information brochure download कीजिए और जो भी information आपको चाहिए वहाँ से आप read कर लिजिए और जो syllabus है examination के लिए यह जो entrance होना है इन course के लिए इनका जो syllabus है वो सारा का सारा यह brochure के अंदर दिया हुआ है exam pattern के related भी आप वहाँ पे देख सकते हैं कि कि किस किसम का exam होना है क्या क्या syllabus है इन course के entrance test के लिए तो आप क्या कीजिए simply यह brochure download कीजिए जेके बोपी की website से और उसको read कर दीजिए और उसके बाद जो है next जो point है date of entrance test to be notified separately कि जो entrance की जो date है इस entrance की वो आपको अलग से notify किया जाएगा जेके बोपी के दोरा then उसके बाद जो है examination may be conducted offline by the board जो है examination शायद offline ही हो तो उसके बाद जो है next देखते है तो fee के बारे में हमने देख लिया last date के बारे में देख लिया then उसके बाद जो है अगर आपको किसी किसम की help चाहिए तो इन numbers पर या इस mail पर आप contact कर सकते हैं तो उसके बाद जो है submission of online application form ये 19th of July से start होगा तो आपको हमारे चैनल पर वीडियो मिल जाएगी कि how to apply online तो इसके related आप जो है जिस दिन link activate हुआ आपको वीडियो हमारे चैनल पर मिल जाएगी तो आप वहाँ से help ले सकते हैं और कुछ information देख लेते हैं important points regarding submission of online application forms तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो आपको क्या करने होंगे scan document, original document या self-attacity certificate आपको upload करने होंगे form fill करते वक तो इनका जो format है वो पीडिया format होना चाहिए और जिनके अगर size की बात की जाए तो 100 to 200 kb का kb size की या फाइल होनी चाहिए अगर इनसे ज्यादा या कम होई तो फिर ये files जो है upload नहीं होंगी सबसे पहले कौन-कौन से document सब को चाहिए सबसे पहले होना चाहिए जी domicile of gent के of ut of gent के or ut of ladak domicile certificate होना चाहिए जन उसके बाद जो है अगर domicile at the case may be domicile certificate if not issued at the time of filling up online application of the candidate can upload undertaking certifying that he or she shall submit procedure the same at the time of counseling for candidate of ut of ladak as t certificate issued by the government authority of ladak shall be treated as domicile certificate अगर आपको उस दिन issue नहीं हुई है तो आप क्या कर सकते हो undertaking certifying जो है वो upload कर सकते हैं जन उसके बाद जो है जो ladak के students है वो क्या करेंगी as t certificate जो है upload कर सकते हैं तो उनको treat के जाएगा as domicile certificate के तोर पर as t certificate को तो उसके बाद आपको upload करना है जी सबसे पहला जो document है domicile then उसके बाद जो है qualifying marks 12th class certificate आपको upload करनी है अगर आपका result हो गया है तो then उसके बाद data bar certificate आपको upload करनी है ये जो है आपको 10th class की marks चिट upload करनी है जो आपको jkbos की तरफ से या जी हाँ से भी आपन 10th की है जो आपको issue की गई है then उसके बाद आपको reserve category certificate आपको upload करनी है अगर कोई है then उसके बाद any other document as requested या कोई दूसरा document जो वहाँ पे आपसे मांगा जाएगा तो guys ये थी कुछ information इसके related और उसके बाद हम signature देख लेते है photograph and signature और thumb impression photograph, signature और thumb impression का जो format होना चाहिए JPEG format में और इनका size at 10 to 50 kb के बीच में होना चाहिए then जो है उसके बाद eligibility आप देख सकते हैं अगर मैं इस notification की analysis करना शुरू हो गया तो video काफी लंबी बन जाएगी तो आप एक काम कीजिए जेके जोपी की official website visit कीजिए और वहां से ये notification download कीजिए और इसको खुद से read कर लिजिए तो guys इस video में आपको बस इतनी ही जनकारी दैनी थी if you have any query regarding this you can ask me in comment section so that's the end of video thanks for watching as always God bless you all